यह जो आपके शामने फोर वीलर गाड़ी खड़ी है इसका नाम मैजिक है यह मैजिक चार पईयों वाला होता है और दोनों तरब देखिए सीसा है एक बीच में सीसा है आगे दो सीट दिया है और पीछे सभी सीटें अहले भूल है इसका माइलेज बहुत अच्छा है इस पर आप सभी लोगों को आगे इसका बाड़ी होता है जहां पर आप देखिए पूरा द्यान से जहां पर आप बैठते हैं उसके ठीक नीचे टायर है और हम बिल्कुल टायर पर बैठते हैं और इसका जो हैंडिल है ब्रेक है गेर है यह सब टायर से आगे होता है तो जब भ हम अपने टायर पर बैठे हैं और सामने देखे देखिए एक दूस्रा ध्यान देनी की इसमें बात यह है कि जब भी आप इस सीट पर हंडिल पर बैठ रहे है तो उपर देखिए एक शिसा है जो पीछे देखने के लिए लगा होता है तो यह बिल्कुल सेंटर में होता है आप ध्यान से मिलाएंगे तो यह बिलकुल सेंटर में होता है और सेंटर में रखने के लिए आपको कोई सेंटर में रख ले कुश भगवान का मूर्ति कि कोई भी सीज आप सेंटर में रख ले और बिलकुल ऑपने जहां पर बैठें हैं झाले meget उत्ते के अ उसका हम अलोकन कर सकते हैं कि हम कितने दूरी पर गाड़ी ले जाएंगे तो हमारा बाया साइट का जो भी बाया साइट में खड़ा है अथवा जा रहा है तो वो पूरा अच्छा से बच जाएगा क्योंकि गाड़ी चलाने में सबसे ज़्यदा प्राब्लम जो होती है वो बा पर चलते हैं जब भी अम रोड पर चलते हैं तो बिल्कुल हमको अपने सैड में चलना चाहिए अपने तरफ चलना चाहिए दूसरे तरफ हमको दूसरे लेन पर कभी नहीं जाना चाहिए और इसका अलोकन करने के लिए बिल्कुल हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे लेकि इस वीडियो में देखें गाड़ी को कैसे चलाया जाता है तो बिल्कुल अपने सैट में ले चलिये और बिल्कुल चार नमर में ले जाएंगे और फरेश अच्छा गारी है सिखने के लिए बहुत ही उपयुक्त है और पहली बार मैजिक से ही सिखने में बहुत अच्छा रहता है तो इसलिए आप सभी लोगों से या हमारा निवेदाने की मैजिक से ही सिखिए और बिल्कूल आपको हम 10 दिनों में 10 वीडियो में आपको गाड़ी चलाना एकदम सिखा देंगे यह पहला आपका ट्रेनिंग है आपको पहले बताया जा रहा है और दूसरा जो बात है हम बता कि जब भी गाड़ी हम चलाते हैं तो यह उपर कैसे कड़ाएं गाड़ी उपर चड़ेगा बंध हो जाएगा तो हम बहुत ही कमाल का आपको आइडिया बता रहे हैं, बिलकुल गाड़ी उपर जाएगा, बंदू जाएगा, no problem, no tension, कोई tension लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है, जब भी आपका उपर गाड़ी जाता है, आप किसी हाइप, किसी पहाड़ी पर, क किसी पूल पर चढ़ाते हैं तो उस समय चढ़ाते समय आप थोड़ा भी केर करेंगे तो आपका गाड़ी पीछे नहीं आएगा आप उसको उपर जब गाड़ी चढ़ाते हैं तो गाड़ी चढ़ा करके और जहां भी आपका गाड़ी बंदो जता है वहीं ब्रेक मार और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे जब गाड़ी स्टार्ट हो जाती है हमारी तो फिर हम हलका हलका पहले कलच को छोड़ेंगे हलका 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 जब कलाच को छोड़ेंगे तो एक position ऐसा आएगा कि पूरी गाड़ी जो है ओगंगंगंगंगं की आवाज आने लगेगी ऐसा थोड़ा थोड़ा हिलने type हो जाएगा तो समझिलेजिये कि हमारा गाड़ी जो है gear mode में हो गया है और उहां brake को हटाएंगे त फिन आपका दाहिना पार जो है इस लेटर पर जाएगा और इस लेटर से आप दीरे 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 इस लेटर को पूस करेंगे एक नम्मर लगा करके आपका गाड़ी दीरे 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 और पहाड़ी हो चाहे पूल हो बिलकुल आराम से चड़ जाएगा इस प्रका अंच ध Karl जलाने जाते हैं तो ऊपर जब चणाई पर जाते हैं तो बंद हो जाता है तो जब भी हम कलच छोड़ते हैं तो पीछे आ लगता है तो पीछे की गाशीह गौड़ी में पहला जाता है तो इसलिए आपसपी लोग और ये दस वीडियो हम रिलीज करेंगे और इसको ध्यान से देखिए और बिल्कुल आप गाड़ी चलाना सीख जाएंगे इसलिए दोस्तों यह पहला वीडियो है और दस वीडियो डेली रिलीज होगा और यह वन बाई वन बाई करकरके और यह वीडियो पांच मिनट का है लेकिन 20 मिनट लगेग कम से कम आपको सिखाने के लिए